इंडियन प्रेमियर लीग 2023 का 27 वा मैच पंजाब किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच खेला जाएगा। RCB के खिलाफ मुकाबले में पंजाब को उम्मीद होगी की कोपनर बल्लेबास और कप्तान शिखर धवन टीम में बापसी करेंगे। फॉर्म में चल रहे 37 वर्ष के धवन कंधे की चोट के कारण 15 अपरेल को लखनव सुपर जाइंट्स के खिलाफ नहीं खेल सके थे। उनकी जगह इंग्लैंड के ओलराउंडर सैम करन ने कमान संभाली थी और पंजाब ने इकाना स्टेडियम पर दो विकेट से जीट दर्स की थी। पंजाब के लिए जिंबाबवे के ओलराउंडर सिकंदर रजा ने अब तक सबसे ज्यादा रन बनाए हैं। उनके अलावा मैथ्यू शॉट, हर प्रीट सिंग और एम शाहरूख खान ने भी जीट में योगदान दिया। लखनाव की तुलना में हालांगी आरसी भी कठिन प्रतिदवन्द भी है और शेम करण को पता है कि फाफ डूपलेसिस की टीम को हराने के लिए उन्हें भी बल्लेबाजी में योगदान देना होगा। बत और बल्लेबाज उनका खराब फॉर्म चिंता का सबब है क्योंकि वह पिछले मैच में 6 रन ही बना सके। की सक्त जरूरत है। दूसरी और RCB का तत्दीर साथ नहीं दे रही। कप्तान दुपलेसिस और विरात कोहली पारी की शुरुवात करके शांदार प्रदर्शन कर रहे हैं। ग्लेन मैक्स वेल ने चौथे नंबर पर अच्छा प्रदर्शन किया है। उनके बाद शाहबास एहमत, दिनेश कार्तिक और सुयश प्रभुदेसाई ने भी अपनी उप्योगिता साबित की है। लेकिन शीर्श क्रम के लगातार अच्छा नहीं खेल पाने से उन्हें निराशाहाथ लगी है। अब टीम पांच मैटो में चार अंक लेकर आठवे स्थान पर है। उसे अपना मनोबल बढ़ाने के लिए अब कुछ अच्छी जीत की दरकार है। पंजाब किंग्स की टीम की बात करे तो इसमें शिखर धवन, अर्शदीप सिंग, बलतेज सिंग, राजबावा, राहुल चाहर, सैंकुरन, प्रिशी धवन, नाथन एलिस, हरप्रीत बरार, हरप्रीत सिंग, वी कावेरप्पा, लियाम लिविंग स्टोन, मोहित राठी, प पाल लोमरोड, फिन एलन, सुलश प्रभुदेसाई, कर्ण शर्मा, सिध्धार्थ कॉल, डेविड विली, वेन पार्नेल, हिमार्शु शर्मा, मनोज भांडगे, राजन कुमार, अविनाष सिंग, सोनु यादव और माइकल ब्रेस्विल होंगे, तो दोस्तों आपको यह व